अब बीच वेडियो और शुरू कर दिया वोकाबलरी के लिए तो आज एक नया सेशन लेकर आया हूं वेक वोकाबलरी का दियान से देखना फायदा होगा दूंको चलो सबसे पहला वर्ड मेरे पास बोड़े बोड का मतलब होता है भविष्य कथन अगर आपको कोई भविष्य की चीज़ बतानी है तो आप वर्ड क्या यूज़ करूँगे बोड चिक है अब इसको याद किसे करेंगे बोड में एक सांड आ रहा बुद्ध का तो आप सबको हमीद मुझे इन इंप पूरूसकार मिलेगा पीष्य जो बोड था आत्रत शार आपशे करेंगों इसको याद के सदिए सुछे पूरूसकार मिलेगा का मुझे तeki मुझे परसकार मिलेगा पीछे जो बोड़े था अब से याद करते हैं पीछे-पीछे वर्ड को भी रिवाइस कर दे रहा हूँ बोड़े का मतलब क्याता है जब बुद्ध बॉर्ण वे थे तब भविश्य वाणनी हुई थे जो भी भविश्य की बात होती है उसको बोड के लिए उसका लल का मतलब ह जिए होता है शांत करना हो जिसके है तो देसे शेंटेवली सेक्योर और गॉन क्या होता है तो जाल को ऐसे याद रख सकते हो याद करने का तरीका हो next word is plunk plunk का मतलब होता है लापरवाही से नीचे रखना किसी चीज को लापरवाही से नीचे रखना to put something down heavily and carelessly चीक है इसका नेमोनिक तुम खुद बनाना last word is inchoate inchoate का मतलब होता है प्रारंभिक, just begun and so not fully formed or developed rudimentary जो एकदम starting में हो उसको inchoate बोलते है इसको याद कैसे करेंगे inch in length, देखो यहाँ पर inch in length, मतलब अभी inch है inch भर है, अगर inch भर है मतलब वो अभी अभी start हुआ है तो inchoate का मतलब होता है प्रारंभिक, means जो अभी अभी शुरू हुआ है just begun, so not fully formed इसको याद करेंगे तरीका क्या है inch in length, जो अभी छोटा है, inch, बहुत inch भर है inch भर है, मतलब बहुत छोटा है ठीक है, तो I hope आप लोग को यह session पसंद आए होगा daily AC में आप लोग को 5 words दिलाके देता रहोंगा इस channel को like, share, subscribe करके ज़रू करें और comments मताए video के स्लिए, share जरूर करें ज़रू करें thank you